Hello india messenger app क्या है, इसे कैसे यूज करना है, इसके बारे में मैं आज बात करने वाला हूं friends। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से भी जाकर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप इसे जैसे ही डाउनलोड करके ओपन करेंगे देख सकते हैं ये कुछ इस तरह दिखेगा। तो आपको यहाँ से अलाउ कर देना है, अगेन अलाउ कर देना है, अगेन अलाउ कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ गेट स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद अगेन यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, अलाउ कर देना है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के लिए बोला जा रहा है, तो आप वही नंबर यहाँ पे डालें जिस नंबर से आप अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं। जिस तरह आप व्हाट्सअप में अपना नंबर डाल के जिस नंबर से व्हाट्सअप बनाना चाहते हैं, उसी तरह आप यहाँ पे जिस नंबर से इसका अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं वही नंबर डाल के यहाँ पे नेक्स्ट वाले पे क्लिक कर दें। उसके बाद फ्रेंड्स आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आएगा, तो उस ओ टी पी को यहाँ पे डाल दें, तो ये उसको वेरीफाई कर लेगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पिन क्रिएट करने के लिए बोलेगा, तो आप कोई भी फोर डिजिट नंबर डाल के पिन क्रिएट कर ले। मैंने पहले से कर रखा है तो मैं उस पिन को यहाँ डाल के उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप पिन क्रिएट कर ले फ्रेंड्स, आपको पिन क्रिएट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एक बार पिन क्रिएट करने के लिए बोलेगा और एक बार उसी पिन को कंफर्म करने के लिए बोलेगा, तो आप दोनों कर लें। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपना नाम लिख देना है। उसके बाद यहाँ से यदि प्रोफाइल लगाना चाहते हैं तो प्रोफाइल लगा सकते हैं कैमरे वाले पे क्लिक करके। उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट कर दें। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि बिल्कुल व्हाट्सअप की तरह इसमें सारे फीचर्स व्हाट्सअप की तरह है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे पेंसिल वाले पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से रिफ्रेश कर देना है आपको। तो ये बिल्कुल व्हाट्सअप की तरह फ्रेंड्स, जिस तरह आपके पास किसी का व्हाट्सअप नंबर होता है और आप उसे चैट करते हैं, तो देख सकते हैं फ्रेंड्स मैं यहाँ जैसे ही रिफ्रेश कर रहा हूँ तो यहाँ पे कोई नंबर शो नहीं कर रहा है, क्योंकि ये एप्लीकेशन बिल्कुल नया है और इस एप्लीकेशन को मैं इंस्टॉल करके वीडियो बना रहा हूँ। तो ये एप्लीकेशन के बारे में अभी किसी को पता नहीं है, इसलिए यहाँ पे मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ फिर भी कोई नंबर शो नहीं कर रहा है, क्योंकि इस एप्लीकेशन को कोई इंस्टॉल करके वहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल के अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किया, इसलिए यहाँ पे कोई नंबर नहीं शो कर रहा है। मैं बार बार रिफ्रेश कर रहा हूँ लेकिन देख सकते हैं कोई भी नंबर यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। तो मैं यहीं से आप नहीं वाले में क्लिक करके इस तरह आपको समझा देता हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स इसका जो इंटरफेस है वो बिल्कुल व्हाट्सअप की तरह, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आपको इमोजी मिल जाएगा, बिल्कुल व्हाट्सअप की तरह मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आपको स्टिकर भी मिल जाएगा देखने के लिए। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ आपको कैमरा का ऑप्शन मिल जाता है, यदि आप अपने कैमरे से उसे फोटो भेजना चाहते हैं डायरेक्ट क्लिक करके तो भेज सकते हैं। उसी तरह वॉइस रिकॉर्ड करके भेजना चाहते हैं तो यहाँ से भेज सकते हैं। उसके बाद इस प्लस वाले पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहे हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन है गैलरी का, यदि आप अपनी गैलरी से उसे फोटो भेजना चाहते हैं तो भेज सकते हैं। उसी तरह गिफ्ट भेजना चाहते हैं तो भेज सकते हैं। यहाँ पे गिफ्ट वाले पे क्लिक करके यहाँ पे आपको स्टिकर मिल जाएगा और गिफ्ट मिल जाएगा। अभी इंटरनेट स्लो इसलिए यहाँ पे लोडिंग लेने में प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं फिलहाल बैक चला जाता हूँ। उसी तरह फ्रेंड्स यदि आप फाइल उसे शेयर करना चाहते हैं तो यहीं से कर सकते हैं। उसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर यदि आप भेजना चाहते हैं तो इस वाले पे क्लिक करके भेज सकते हैं।
और यदि आप अपना लोकेशन उसे भेजना चाहते हैं तो यहाँ से भेज सकते हैं, बिल्कुल व्हाट्सएप की तरह। उसके बाद friends आप यहाँ थ्री डॉट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। जैसे फर्स्ट ऑप्शन है ऑल मीडिया का, तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे सारा चीज़ खुल के सामने आ गया है। तो वो जो भी आपको भेजा रहेगा तो वो यहाँ पे सारा चीज़ शो कर देगा, बिल्कुल व्हाट्सएप की तरह। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे एड टू होम स्क्रीन का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यदि आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो ये आपके होम स्क्रीन पे ऐड हो जाएगा, तो आप वहीं से डायरेक्टली इस एप्लीकेशन को खोले बिना उसे चैट कर सकते हैं। उसके बाद मैं होम स्क्रीन पे ही चला जाता हूँ। और friends अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर आपको एवरीडे इसी तरह की नई नई वीडियो देखने के लिए मिलती रहेगी। उसके बाद friends यहाँ आप थ्री डॉट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे न्यू ग्रुप क्रिएट करने का ऑप्शन मिल जाता है, बिल्कुल व्हाट्सएप की तरह। जिस तरह आप व्हाट्सएप पे न्यू ग्रुप क्रिएट करके और भी लोगों को ऐड करके उसमें चैट करते हैं, तो सेम ऑप्शन इसमें भी इसमें भी आप न्यू ग्रुप क्रिएट करके लोगों को ऐड करके इसमें भी चैटिंग कर सकते हैं। तो उसके लिए कुछ नहीं करना, बस यहाँ न्यू ग्रुप पे क्रिएट कर देना है और जो भी नाम रखना है ग्रुप का वो यहाँ लिख दें। उसके बाद यहाँ से आगे बढ़ा दें। ये बिल्कुल ईजी आप कर लेंगे। मैं सारी चीज़ों को नहीं बताऊँगा, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। उसके बाद friends मैं यहाँ अगेन थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ तो देख सकते हैं सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है। तो देख सकते हैं friends यहाँ बिल्कुल व्हाट्सएप की तरह सारे ऑप्शन देखने के लिए आपको मिलेंगे, जैसे एस एम एस का है, नोटिफिकेशन का है। देख सकते हैं यहाँ पे आपको साउंड रखना है या नहीं। जिस तरह व्हाट्सएप में आप साउंड रखना चाहते तो रख सकते हैं, नहीं रखना चाहते तो नहीं रख सकते। उसी तरह सारा ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ जैसे ही क्लिक करेंगे देख सकते हैं स्क्रीन लॉक का आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो इससे ये होगा फ्रेंड कि इसे ऑन कर देंगे तो इस एप्लीकेशन को आप जैसे ही ओपन करेंगे तो लॉक मांगेगा। जिस तरह व्हाट्सएप में ओपन करते हैं तो लॉक मांगता है, उसमें भी ये ऑप्शन आ चुका है, तो उसी तरह इसमें भी ये ऑप्शन दिया गया है। उसके बाद नीचे आएंगे तो देख सकते हैं इसमें भी उसी तरह ऑप्शन दिया गया है ब्लू टिक का हाइड करने का। तो इसमें आप पढ़ के कर सकते हैं अपने से, बहुत ईजी है। तो मैं फिलहाल बैक चला जाता हूँ। उसके बाद friends यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे देख सकते हैं यहाँ पे आपको थीम का ऑप्शन मिल जाता है कि आपको थीम कैसे रखना है। लैंग्वेज का ऑप्शन मिल जाता है कि आपको कौन सा लैंग्वेज में इस एप्लीकेशन को यूज करना है। उसी तरह यहाँ आपको चैट एंड मीडिया का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे आप खुद ही पढ़ के कर लेंगे friends, बिल्कुल व्हाट्सएप की तरह है इसमें सारे फीचर्स। तो friends मुझे लगता है कि इस एप्लीकेशन के बारे में जो भी सारी जानकारी थी मैंने आपको बता दी है। यदि इस एप्लीकेशन से रिलेटेड आपका कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं friends. चलिए तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही friends, मिलते हैं फिर एक और नई वीडियो के साथ। सो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद friends.